दोस्तों nhpc लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर आज कुछ गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन इसके बीच में बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। nhpc के नए CMD का ऐलान हो चुका है और यहाँ पे जो नए CMD है उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है आगे के विज़न को लेकर, किस तरह से कंपनी आगे बढ़ेगी और किस तरह से उन्होंने आगे के लिए रणनीति बनाई है, उसको लेकर यहाँ पे एक बड़ा स्टेटमेंट उन्होंने दिया है। इस वीडियो के माध्यम से उसको समझेंगे और इसका क्या फ़ायदा होने वाला है nhpc को। वैसे nhpc आने वाले समय में सोलर एनर्जी के लिए ऊपर ज़्यादा फोकस कर रही है, क्योंकि सरकार ने भी इसके ऊपर अब ध्यान देना शुरू कर दिया। सरकार एक करोड़ घरों के ऊपर सोलर रूफटॉप लगाने जा रही है। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट को लेकर भी इनकी मंशा क्लियरली दिख रही है कि आने वाले समय इसमें और कैपेसिटी बढ़ाई जाएगी। तो क्या इस लेवल पे nhpc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्योंकि पिछले 10-15 सालों में स्टॉक बिल्कुल नहीं दौड़ा है और अब ये स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया है, तो क्या इस बार ये फोर डिजिट में जा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग देख सकते हो कि दो बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex seventy three thousand seven के स्तर पर है, जहाँ पे टू हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो बाजार ने फिर से सेवेंटी थ्री थाउजेंड के स्तर को छू लिया है। इस समय पॉइंट थ्री जीरो परसेंट की तेज़ी है। आज बाजार की शुरुआत थोड़ी सी गिरावट के साथ हुई थी, लेकिन बाजार में निचले लेवल से अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही है। लेकिन निफ्टी एनर्जी में आज भी गिरावट है। Thirty nine thousand six hundred sixty six के स्तर पे नाइन्टी टू पॉइंट की गिरावट है, यानी point two three percent down है निफ्टी एनर्जी। और इसी वजह से आज हमें nhpc में भी कुछ गिरावट देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 92.50 पर, क्लोजिंग थी देख सकते हो कि फ्राइडे की कल की 92.20 के आसपास। और यहाँ पे देखो इंट्राडे में इसने 93 का हाई भी बनाया, लेकिन जो लो है वो 90.55 का है। तो देख सकते हो कि स्टॉक ऊपर के लेवल में कुछ गया, लेकिन ऊपर के लेवल में जैसे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली तो बाजार के सेंटीमेंट देख के जिस तरह से माहौल थोड़ा सा निगेटिव बना हुआ स्टॉक नीचे आया। इस समय 90.70 के आसपास है, जहाँ पे 1.63% की गिरावट देखने को मिल रही है। वॉल्यूम देखें तो थोड़ा सा आज कम है। पिछले एक महीने पहले इसका 26 करोड़ का वॉल्यूम था, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 13 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और कल 10 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई। और आज आप देख सकते हो कि लगभग एक बजे के आसपास 4 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है, यानी वॉल्यूम थोड़ा सा कम होने की संभावना दिख रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 20 फरवरी को स्टॉक 94.80 के आसपास था, जहाँ पे 2.1% की गिरावट हुई।
21 फरवरी की अगर हम बात करें तो स्टॉक 92.65 के आसपास आ गया, जहाँ पे 2.3 परसेंट की फिर से यहाँ पे गिरावट देखने को मिली। और 22 फरवरी थोड़ा सा ठीक रहा, स्टॉक में थोड़ी तेज़ी बनी, 94.10 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 1.6 परसेंट की अच्छी तेज़ी बनी। लेकिन 23 फरवरी को स्टॉक में फिर गिरावट शुरू हुई, स्टॉक 91.65 के आसपास आ गया, जहाँ पे 2.6 परसेंट की गिरावट हुई। उसके बाद 26 फरवरी की बात करें यानी कल की, तो कल 92.20 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 0.6 परसेंट की तेज़ी थी, मामूली सी तेज़ी थी, लेकिन पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली। और आज फिर से कुछ गिरावट देखने को मिल रही है बाजार की वजह से। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, राजेंद्र प्रसाद गोयल जो अब नए CMD होंगे कंपनी के। तो राजेंद्र प्रसाद गोयल जो ऑलरेडी पहले से देखे तो डायरेक्टर फाइनेंस के पोस्ट पे है, अब उनको nhpc का एडिशनल ये चार्ज CMD का भी सौंप दिया गया है। तो राजेंद्र प्रसाद गोयल को छः महीने के लिए CMD की पोस्ट में इस समय इनको अपॉइंट किया गया है। एक मार्च से उनका ये कार्यकाल शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे दिसंबर 2022 से ही देखें तो जो हाईएस्ट पोस्ट है nhpc की वो खाली थी, और अब इसके ऊपर अब देखें तो यहाँ पे हमने अपॉइंटमेंट होते हुए दिखाई दिया। इससे पहले देखो तो जो CMD थे राजीव कुमार विश्नोई, और वो यहाँ पे देखो 13 दिसंबर 2022 को इस चार्ज पे थे, अब उसने एडिशनल चार्ज संभाला हुआ था। राजेंद्र प्रसाद गोयल की बात करें तो 1 अक्टूबर 2020 से ही वो डायरेक्टर फाइनेंस की पोस्ट पे है कंपनी में। उनका क्वालिफिकेशन देखें तो उनके पास मास्टर डिग्री है कॉमर्स की, यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान जयपुर की तरफ से। उनके पास करीब 34 ईयर का शानदार एक्सपीरियंस है, यानी वो काफ़ी समय से, कई सालों से सेवाएं दे रहे हैं nhpc लिमिटेड में। अब यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद ने एक लेटेस्ट इंटरव्यू दिया, उनका कहना है कि हमारा जो टोटल कैपेक्स है उसका 80 परसेंट हम हाइड्रो सेक्टर के लिए खर्च करेंगे, 15 से 20 परसेंट का जो खर्च होगा वो सोलर और हाइब्रिड ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए होगा। आरपी गोयल का कहना है कि nhpc की इंस्टॉल कैपेसिटी 7000 मेगावाट के आसपास है और हम इस समय 9000 प्लस मेगावाट तक पहुंचने के लिए तैयार जो कोशिश करें हाइड्रो प्रोजेक्ट के तहत, और साथ में 1300 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट के ऊपर हम शुरुआत कर चुके हैं, जो आने वाले 2027 तक हम इस कैपेसिटी को पा लेंगे। यहाँ पे देखो कि रिसेंटली nhpc ने 300 मेगावाट का grid connected solar PV project Rajasthan में हमारे पीएम मोदी जी की तरफ से अनाउंस किया गया है। उसको लेकर उन्होंने कहा है कि यह जो 300 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट है राजस्थान में, इसके लिए करीब 1700 करोड़ का खर्च होने वाला है। और ये देख सकते हो कि इसकी जो टाइम लाइन दी गई है वो 24 सितंबर तक दी गई है, 2024 सितंबर तक दी गई है, जिस तरह इसको हम कंप्लीट कर लेंगे। आरपी गोयल का कहना है कि हमारा मुख्य उद्देश्य हाइड्रो प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना है, उसका हमारा फोकस उसी के ऊपर है, लेकिन साथ में हम सोलर प्रोजेक्ट के ऊपर भी ध्यान दे रहे हैं और आने वाले समय में हम उसमें भी तेज़ी से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन फिर भी हमारा 80% जो भी हमारा टोटल कैपेक्स खर्च हो रहा है वो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के ऊपर ही हो रहा है, सिर्फ 15 से 20% का हिस्सा है वो सोलर और हाइब्रिड ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए है। आने वाले 10 साल के लिए हमारा टोटल कैपेक्स करीब 1 लाख करोड़ के आसपास होगा।
हर साल हम करीब दस हज़ार करोड़ खर्च करेंगे, जिसमें से आठ हज़ार करोड़ का खर्च होगा वो हाइड्रो प्रोजेक्ट के लिए होगा और दो हज़ार करोड़ का खर्च होगा वो सोलर प्रोजेक्ट के लिए होगा। आने वाले समय में हम तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाएंगे, जो हमारी इंस्टॉल कैपेसिटी है उसको भी हम तेज़ी से आगे लेके जाने वाले हैं। और 2027 तक हम करीब देख सकते हो यहाँ पे 9000 प्लस मेगावाट कैपेसिटी पालेंगे हाइड्रो प्रोजेक्ट की और 1300 मेगावाट की हमारी सोलर प्रोजेक्ट की कैपेसिटी होगी। और हमारा टोटल जो यहाँ पे प्रॉफिट होगा वो 6500 करोड़ तक हो सकता है 2027 तक। उनका कहना है कि साथ में हमने करीब 20,000 मेगावाट के पंप स्टोरेज एमओयू साइन किए हैं, जो आने वाले सालों में पूरे होते हुए दिखाई देंगे। तो करीब हमारे 5 पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट है जो आने वाले समय कंप्लीट होते हुए दिखाई देंगे। और, और इसके लिए हमने एक जॉइंट वेंचर्स बनाया आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के साथ में, जिसकी वजह से हम तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाएंगे। तो उनका अंदाज़ा है कि फाइनेंशियल 2031 तक हम करीब 5000 से लेकर 6000 मेगावाट कैपेसिटी पंप स्टोरेज की पा लेंगे। तो कुल मिला के बहुत बड़ा विजन है जो इशारा कर रहा है कि ये स्टॉक आने वाले इसमें 4 डिजिट में जा सकता है। चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर 92.30 की प्राइस से सिक्स लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली हुई। उसके बाद नौ बजकर इक्कीस मिनट पर 92.40 की प्राइस से थ्री लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड शेयरों की एक खरीदारी हुई। फिर उसके बाद नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर 92.05 की प्राइस से थ्री लाख एटी सेवन थाउजेंड शेयरों की फिर से बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर छः मिनट पर 91.15 की प्राइस से फाइव लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर अठारह मिनट पर 91.05 की प्राइस से थ्री लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो उसके बाद ग्यारह बजकर तीस मिनट पर 91 की प्राइस से थ्री लाख नाइन्टी वन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली हुई। तो दोनों तरफ का माहौल बना हुआ है, बिकवाली भी हो रही है और साथ में खरीदारी भी हो रही है। यानी कह सकते हैं कुछ बड़े फंड हाउस है जो इस लेवल पे अपनी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, उनका निचले लेवल से खरीदारी होगी, लेकिन जिस तरह से बड़े फंड हाउस की खरीदारी हो रही है वो इशारा करें कि स्टॉक फिर से 100 को क्रॉस कर सकता है। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है। 92% बाय की कॉल है और मात्र 8% सेल की कॉल है, यानी 100 में से 92% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। अब एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 87 का पहला सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो स्टॉक 82 तक जा सकता है। गिरावट और आगे बढ़ी तो 76 तक जाने की संभावना है। तो ये देख सकते हो यहाँ से पिछली बार बाउंस बैक दिया था स्टॉक ने 76 से, उस लेवल तक जा सकता है। इसके नीचे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना नहीं है। पॉजिटिव माहौल बना तो 97 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार किया तो 103 तक स्टॉक जाएगा और एक बार 100 को क्रॉस करने के बाद इसमें एक नई तेजी की संभावना बनेगी। थर्ड रेजिस्टेंस 107 के आसपास है, तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश कर सकते हैं। आने वाले समय nhpc आपको मालामाल कर देगा और दाव लगाया जा सकता है इस लेवल पे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.